हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को SUPRIYA EDUCATION HUB YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो में हम लोग क्या देखेंगे, आज के वीडियो में देखिए 21 से 24 सेशन के जो प्रैक्टिकल के एग्जामिनेशन के लिए वेट कर रहे हैं ना, और वो रिजल्ट के लिए, तो उन लोगों का रिजल्ट आखिर कब तक आएगा, ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। ठीक है, ऐसे आप लोग थंबनेल पे देख ही लिए होंगे क्या लिखा हुआ था, और जो थंबनेल पे लिखा हुआ था वही इस इसमें वीडियो में बात होगी। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बता दूँ, आप लोगों का कॉपी चेक हो रहा था 21 से 24 पार्ट 1 का आरडीएस कॉलेज में। ठीक है, तो वो आप लोगों को 1 तारीख से लेकर 12 तारीख तक कॉपी जो चेक हो रहा था ना, उसको चेक करने का स्थगित कर दिया गया है। ऐसा क्यों किया गया है? ऐसा इसलिए किया गया है कि अभी 19 से 22 सेशन का पार्ट 3 का एग्जामिनेशन हो रहा है, तो उन लोगों का एग्जामिनेशन अच्छे से हो सके इसलिए इस, इस कार्य को, मूल्यांकन के कार्य को जो है ना अभी स्थगित कर दिया गया है। और आप सभी को पता होगा 12 जनवरी तक 19 से 22 पार्ट 3 का एग्जामिनेशन है, तो उन लोगों का, तो उन लोगों का क्या, उन लोगों का एग्जाम है, इसलिए वो अभी कॉपी चेक नहीं होगा आप लोगों को। अगर अभी कॉपी चेक नहीं होता है तो फिर आप लोगों को रिजल्ट आने में देरी होगी। तो आखिर रिजल्ट आप लोगों का कब तक आएगा? तो आप लोगों का रिजल्ट आने की संभावना जो है ना वो 21 से 24 के पार्ट कौन, तो आप लोगों को मार्च तक चला जाएगा। ठीक है, आप लोगों का जो रिजल्ट आएगा ना वो ये फरवरी लास्ट समझ सकते हैं। ठीक है, 21 से 24 सेशन का रिजल्ट जो है ना वो फरवरी के लास्ट तक आएगा। और जो बात पूछ रहे हैं ना वो प्रैक्टिकल के लिए, तो देखिए प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन अभी तो नहीं होगा, जब ख़त्म हो जाएगा ना 19 से 22 पार्ट 3 का एग्जामिनेशन 12 जनवरी के बाद आप लोगों का प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन हो सकता है। और आप लोग ये बिल्कुल नहीं समझिएगा कि अगर प्रैक्टिकल का एग्जाम बहुत लेट से होगा तो फिर उसके बहुत दिन के बाद फिर रिजल्ट आएगा, ऐसा नहीं है। प्रैक्टिकल का एग्जाम बहुत कम 2 से 3 दिन में ले लिया जाता है और प्रैक्टिकल के एग्जाम के 3-4 दिन के बाद भी रिजल्ट जारी कर दिया जाता है। ठीक है, ऐसा 20 से 23 सेशन का भी हुआ था। ठीक है, एग्जामिनेशन तो पहले प्रैक्टिकल का हुआ था, फिर उसका डेट मतलब कि एक बार Special Exam practical के लिए एक और डेट आया था जो इनका छूट गया था ना उनको देने के लिए, और फिर उसी के दो, एक दो दिन के बाद रिजल्ट भी जारी कर दिया गया था। ठीक है, तो रिजल्ट में ज़्यादा देरी नहीं होगी। तो और मैं बता दूं, जैसे कि आप लोगों का रिजल्ट जारी होगा ना फरवरी लास्ट तक, और आप लोगों का प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन कब होगा, तो प्रैक्टिकल का एग्जामिनेशन आप लोगों का होगा 12 जनवरी के बाद आप लोगों का डेट आएगा, फिर उसमें एग्जामिनेशन का बताया जाएगा। तब तक आप लोग को क्या करना है, तब तक आप लोगों को कम से कम अपना प्रैक्टिकल का कॉपी रेडी करके आराम से रख दीजिए कहीं पे, और अपना पार्ट 2 की पढ़ाई कीजिए। जब भी डेट आएगी मैं आप लोगों को बता दूंगी। ठीक है, और रिजल्ट का इंतज़ार आप लोग अभी नहीं कीजिए, अभी तो अभी टाइम है। ठीक है, अभी तो कॉपी भी चेक नहीं हुआ है, जैसे जैसे कोई अपडेट आएगी मैं आप लोगों को बताते रहूँगी। ठीक है, सबसे पहले तो अपडेट यही आया है कि अभी कॉपी आप लोगों का चेक नहीं हो रहा है, कार्य को स्थगित कर दिया गया है। अगर कोई भी स्टूडेंट 19 से 22 सेशन के देख रहे हैं ना, तो उन लोगों को क्या बोलूँगी, तो उन लोगों के बारे में कुछ बताना था नहीं, चलिए हो गया। अगर उन लोगों के बारे में बताना होगा तो नेक्स्ट वीडियो में बता देंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye. ये वीडियो सिर्फ 21 से 24 सेशन के लिए था।